तो श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने भले ही देश छोड़ दिया हो, लेकिन जनता है कि अपने विरोध की जिद छोड़ने को तैयार नहीं है। ये चार तस्वीरें विरोध की आग से किस तरह से लंका इस वक्त जल रही है, श्रीलंका किस तरह से इस वक्त इस विरोध की बेचैनी को महसूस कर रही है, वो आप देख सकते हैं। लेकिन राष्ट्रपति के देश छोड़ने की जो खबर थी उसने इस आग में घी का काम किया और खबरें ये भी हैं कि वो अब मालदीव से सिंगापुर या दुबई जाने की फिराक में है। जनता के जिद की आग और भड़क गई है। गुस्साए प्रदर्शनकारियों ने पीएम के घर और दफ्तर के बाद संसद पर धावा बोल दिया। प्रदर्शनकारियों ने संसद की दो बैरिकेड तोड़ दिए, जिसके बाद सेना को टीयर गैस के गोले दागने पड़े। और अब खबर आ रही है कि पीएम कार्यालय पर कब्जा करने के बाद संसद पर कब्जा करने की योजना बनाई जा रही है। इस बीच रानिल विक्रमसिंघे को कार्यवाहक राष्ट्रपति बना दिया गया है और भीड़ के गुस्से को देखते हुए कार्यवाहक राष्ट्रपति ने आज दोपहर 12 बजे से और शाम 5 बजे तक ये जो समय सीमा है कर्फ्यू का ऐलान कर रखा है। इस बीच कार्यवाहक राष्ट्रपति ने बुधवार को एक सर्वदलीय बैठक भी बुलाई थी, जिसमें सभी पार्टियों ने यह मांग की थी कि गोटाबाया से पहले रानिल विक्रमसिंघे इस्तीफा दें और इसकी वजह यह थी कि उन्हें गोटाबाया के करीबी माना जाता है। और Colombo में इस वक्त संसद भवन के बाहर जी मीडिया संवाददाता विशाल पांडे मौजूद हैं, देखिए उनकी ग्राउंड रिपोर्ट।
इस वक्त Zee News की टीम ग्राउंड जीरो पर Colombo में मौजूद है और हम इस वक्त संसद भवन से थोड़ी दूरी पर मौजूद हैं। कल श्रीलंका की जनता और प्रदर्शनकारी यहां तक पहुंच गए थे। कई बैरिकेडिंग को श्रीलंका की जनता ने तोड़ दिया था और आज फिर एक बार फिर श्रीलंका की सेना ने यहां नई बैरिकेडिंग कर दी है ताकि यहां से आगे जनता को ना बढ़ने दिया जाए, क्योंकि आप देखिए कल जो बैरिकेडिंग लगाई गई थी उसे तोड़ के जनता ने नाले की तरफ फेंक दिया था और आज एक नई बैरिकेडिंग लगाकर श्रीलंका की सेना आपको संसद भवन के ठीक बाहर तैनात दिखाई देगी। और यहां पर तस्वीरों में देखिए सेना ने मोर्चा संभाल रखा है। कल देर रात तक इस जगह पर हजारों की संख्या में प्रदर्शनकारी मौजूद थे, लेकिन आज यहां पर कोई प्रदर्शनकारी दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि जिस तरह के राजनीतिक संकट यहां पर बने हुए हैं, गोटबाया राजपक्षे के खिलाफ भी यहां पर जनता है और रानिल विक्रमसिंघे के खिलाफ भी जनता है, क्योंकि गोटबाया राजपक्षे ने रानिल विक्रमसिंघे को कार्यवाहक राष्ट्रपति बना दिया है। लेकिन इन सब के बीच श्रीलंका की जनता का गुस्सा शांत नहीं हो रहा है, क्योंकि गोटबाया राजपक्षे ने अब तक अपना इस्तीफा नहीं दिया है, जबकि श्रीलंका की जनता गोटबाया राजपक्षे और रानिल विक्रमसिंघे दोनों के इस्तीफे की मांग कर रही है। और फिलहाल कल देर रात तक यहां संसद भवन के बाहर प्रदर्शन चल रहा था। संसद भवन के अंदर जाने की कोशिश में श्रीलंका की जनता थी, लेकिन आज यह स्थिति सामान्य दिखाई दे रही है। यहां सुरक्षाकर्मी लगातार मौजूद है, बैरिकेडिंग नई लगा दी गई है और पूरी तरह से लगभग यहां से 500 मीटर की दूरी पर संसद भवन है। 500 मीटर की दूरी के अंदर लगभग 5 से 6 नए बैरिकेडिंग रातों रात इस तरह के लगाए गए हैं ताकि इस लोकेशन से आगे किसी को भी ना बढ़ने दिया जाए। कुल मिलाकर श्रीलंका के इस आर्थिक और राजनीतिक संकट को लेकर आगे स्थिति क्या होगी इसका जवाब किसी के पास नहीं है, लेकिन Zee News आपको ग्राउंड जीरो से एक एक तस्वीर दिखाता रहेगा। कैमरामैन एस जयदीप के साथ विशाल पांडे, जी मीडिया, Colombo, Sri Lanka.